महाकाल की नगरी उज्जैन में महाकाल jyotirling के अलावा चौरासी महादेव भी स्थापित हैं, जिनका अपना अपना अलग महत्व है। इन चौरासी महादेवों के दर्शन करना बेहद लाभकारी होता है। आइए जानते हैं इन चौरासी महादेव के महत्व एवं इनके इतिहास के बारे में। उज्जैन के रामघाट क्षेत्र में स्थित पिशाच मुक्तेश्वर महादेव चौरासी महादेवों में अड़सठवें नंबर के महादेव हैं। स्कंद पुराण के अनुसार पहले कलयुग में सोम नाम का एक पापी शूद्र हुआ। मरने पर वह मरु देश में पिशाच हुआ। एक दिन एक विद्वान शाकटायन नाम का ब्राह्मण छकड़े में बैठकर उधर से जा रहा था। छकड़े की गड़गड़ाहट से घबराकर वह पिशाच भागने लगा। तब ब्राह्मण ने उसे समझाया, डरने की कोई बात नहीं है, मैं ब्राह्मण हूँ, ब्राह्मण से डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। तब पिशाच ने शाकटायन से पूछा, मनुष्य किस पाप कर्म से पिशाच योनि को प्राप्त करता है? ब्राह्मण ने कहा, देवता और ब्राह्मण का धन हरने से पिशाच योनि मिलती है। तुमने विश्वासघात किया, ब्राह्मणों और देवताओं की निंदा की, इसलिए तुम पिशाच बने। तब पिशाच ने इस योनि से मुक्ति का उपाय पूछा। शाकटायन ने कहा, पृथ्वी पर उत्तम तीर्थ महाकाल वन है। ढूंढेश्वर के दक्षिण में देव पूजित एक लिंग है, उसके दर्शन से पिशाच योनि से छुटकारा मिलता है। तब वह सोम नामक पिशाच महाकाल वन में आया। उसने शिप्रा स्नान किया और इस लिंग के दर्शन किए। उसकी, उसकी पिशाच योनि से मुक्ति हो गई। वह विष्णुलोक को प्राप्त हुआ। तब देवताओं ने इस लिंग का नाम पिशाच मुक्तेश्वर रखा। जो मनुष्य वैशाख कार्तिक मास में चतुर्दशी को पिशाच मुक्तेश्वर का दर्शन करते हैं, उनके वंश में किसी को प्रेत या पिशाच योनि प्राप्त नहीं होती है। चौरासी महादेवों के महत्व को जानने के लिए और उनके साक्षात दर्शन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इसके महत्व और इनकी महत्ता के बारे में जान सकें। ओम नमः शिवाय।